जहिन दोस्तों, आज मैं ब्यपहरन और अफहरन यानि किटनेपिंग और अब्डक्षन के अंतर के बारे में बात करूँगा। किटनेपिंग का अपराद 16 साल से कम आयू के बालक या 18 साल से कम आयू के वालिका या विक्रचित वाले व्यक्ति के साथ हो सकता है, जबकि अफहरन अब्डक्षन किसी भी उम्र वाले व्यक्ति के साथ में हो सकता है, इसमें कोई आयू शिमा नहीं है। दूसरा किटनेपिंग किसी व्यक्ति के विधिपुर्ण सेलक्षन आनि लौफुल गार्जियन सिप की देखरेक से हटाना है। यानि बगर सेलक्षन वाले बालक या बालिका को ले जाने या वहकाने से किटनेपिंग का अपराद कंस्टिचूट नहीं होता है। जबकि अब्डक्षन आपहरण में व्यक्ति का संदक्षन ता आविश्यक नहीं है क्योंकि व्यक्ति खुद ही व्यस्क होता है। आगे किटनेपिंग के अपराद में बल प्रियोग आविश्यक नहीं है। आविश्क और व्यक्रचित वाले व्यक्ति को प्रलोवन या प्रेडित करके उसे जाने के लिए तयार किया जा सकता है। जबकि अपरन में अबडक्शन में बल प्रियोग छल कपट आविश्यक है। किटनेपिंग के अपराद में व्यक्ति का अनिकी आविश्क और विक्रचित व्यक्ति के सहमतिक की आविश्यकता नहीं है। मात तो नहीं है क्योंकि वैद सहमति संभव ही नहीं है। जबकि अपरन में अबडक्शन में व्यक्ति की सहमति एक अच्छा बचाओ होती है। आगे किटनेपिंग में किटनेपर का आसे कोई महत तो नहीं रखता है। जबकि अबडक्शन में अबडक्टर का अपहरता का आसे विशेश महत्व रखता है। किटनेपिंग में अपराद continuing nature का नहीं होता। यह तभी पुर्ण हो जाता है जब विदेपुर्ण संदक्षन से व्यक्ति को हटा लिया जाता है। जबकि अबडक्शन में अपहरन में अपराद अनवरत और continuing nature का होता है। यह सतत होता है, चालू अपराद होता है। और जब यह किसी विशेश साथ किया जाता है, तभी अपराद पुर्ण होता है। किटनेपिंग एक मूल अपराद है, अता स्वयम दंडनिये है। जबकि अबडक्शन अपहरन एक आगजिलेरी अपराद है, सहायक अपराद है, यह स्वयम दंडनिये नहीं है। यह दंडनिये तभी होता है जब यह IPC की धारा 364, 365, 365 में वर्नित किसी एक आसे के साथ में किया जाता है। आज का वीडियो इतना ही, मैं उपंदर कुमार सिनहा, रिटार्ड सिनियर बैंक आडिटर और पेशे से वकील आप इस वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और सेयर करें। धन्यवाद।